हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं paudho me poshan, यानी कि पौधे में किस प्रकार से पोषण होता है, पौधा अपना भोजन कैसे तैयार करते हैं, वो सारा का सारा प्रोसेस हम लोग आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। मैंने पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि जैव प्रक्रम क्या होता है, पोषण क्या होता है, पोषण की क्या विधियां हैं, वो सारा का सारा मैंने डिस्कस कर लिया। यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए या वीडियो के प्लेलिस्ट, चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन एक रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो कम से कम चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को जितने भी दोस्त हैं आपके जो कि तैयारी कर रहे हैं उन सभी के पास इस वीडियो को SHARE कर दीजिएगा। यदि आप किसी कंपटीशन एग्जामिनेशन की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बात करते हैं कि paudho me poshan कैसे होता है। तो देखो, मैंने पिछले क्लास में भी आप लोगों को बताया था कि जो पौधा होता है वो पोषण के दृष्टिकोण से स्वपोषी होते हैं। क्यों होता है स्वपोषी, मैंने पिछले वीडियो में बताया है, आप उसे देख लें, ठीक है। तो पौधे में जो पोषण की विधि पाई जाती है वह पाया जाता है स्वपोषण। और मैंने बताया था कि स्वपोषण के लिए चार कच्चे सामग्री का होना ज़रूरी है। कौन कौन सा? तो एक हो जाएगा आपका हरित लवक जो कि पौधे में ही पाया जाता है, दूसरा हो जाएगा आपका जल, तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड और चौथा सूर्य का प्रकाश। ये चार कच्चे सामग्री होते हैं जिनके कारण पौधे में भोजन तैयार होता है। अगर इन चारों चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ मिसिंग है, कोई भी एक चीज़ नहीं है, तो पौधा अपना भोजन तैयार नहीं कर पाएगा। मीन्स पौधे में भोजन तैयार करने के लिए चार चीज़ों का होना बेहद ज़रूरी है। मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ कौन कौन सा वो चीज़ है। एक तो हो गया हरित लवक, दूसरा हो गया जल, तीसरा सूर्य का प्रकाश और चौथा कार्बन डाइऑक्साइड। अब बात कर लें हरित लवक तो पौधे में खुद होता है, इसको कहीं से लाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर ये हम में होता तो हमें भी कमाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम में भी ऑटोमेटिक एनर्जी, खाना बन जाता और एनर्जी मिलती। तो पौधे में स्वयं होता है हरित लवक। बात करें जल का, तो जल पौधे को मिट्टी से मिल जाता है जो कि जाइलम लाने का काम करता है। कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर लें तो कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल से मिल जाएगा, और आपको पता होगा वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला गैस कौन सा है? नाइट्रोजन 78%। नंबर सेकंड पर कौन सा है? ऑक्सीजन 21%, ठीक है। नंबर थर्ड पर कौन सा है? ऑर्गन 0.94%, है ना। और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड जो कि मैंने अभी बताया। कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशतता कितनी है? ज़ीरो दशमलव ज़ीरो तीन percent, zero point zero three percent. याद रखिएगा ये एग्जाम में पूछता है, शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत, ठीक है। ये कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज है। और ये कार्बन डाइऑक्साइड पौधे को कहाँ से मिलेगा?
वायुमंडल से मिल जाएगा। और बात कर ले सूर्य का प्रकाश, तो ये बताने की ज़रूरत नहीं कि सूर्य का प्रकाश कहाँ से मिलेगा, सूर्य से मिलेगा। ठीक है, तो चार चीज़ों का होना ज़रूरी है। अगर ये चार चीज़ पौधे को मिल रहा है तो पौधा अपना भोजन खुद तैयार कर लेगा। इन चारों चीज़ों की उपस्थिति में पौधा जब भोजन तैयार करता है तो इस भोजन तैयार करने का जो पूरा प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को ही क्या कहते हैं, prakash sanshleshan कहते हैं। मतलब पौधे सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और हरित लवक की उपस्थिति में अपना भोजन तैयार करते हैं। तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, prakash sanshleshan कहा जाता है। मैंने वीडियो में अभी कहा कि पौधे में हरित लवक पाया जाता है और हरित लवक ही एक ऐसी इकाई है जिसकी उपस्थिति के कारण पौधा prakash sanshleshan कर लेता है। बाद में की जो तीन चीज़ कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश और जल हमें भी मिलता है, लेकिन हम prakash sanshleshan नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर हमें हरित लवक होता तो कर लेते हैं। मीन्स क्या कि prakash sanshleshan के लिए बेहद ज़रूरी कौन है, हरित लवक। और जो बेहद ज़रूरी होता है वही यूनिट होता है, इकाई होता है, उसके बिना नींव नहीं रखी जा सकती। मतलब prakash sanshleshan का जो होल प्रोसेस होता है उसके लिए सबसे ज़रूरी क्या है, हरित लवक है। और इसीलिए हरित लवक को क्या कहा जाता है, प्रकाश संश्लेषी इकाई कहा जाता है, photosynthesis यूनिट कहा जाता है। क्लियर हो गया। अब बात आती है prakash sanshleshan की प्रक्रिया होती कहाँ है, तो prakash sanshleshan की जो प्रक्रिया होती है वो होती है पत्तियों में। शुरू से लेकर के अंतिम तक prakash sanshleshan की प्रक्रिया पत्तियों में होती है। इसीलिए पत्ती को क्या कहा जाता है, प्रकाश संश्लेषी अंग कहा जाता है। कहीं कहीं पर अंगक लिखा हुआ मिलेगा, अंगक मीन्स यूनिट, जो कि मैंने हरित लवक के बारे में कहा था। तो हरित लवक को इकाई भी कह लेगा, अंगक भी कह लेगा, यूनिट भी कह लेगा। पत्ती को क्या कहेगा, पत्ती को सिर्फ कहेगा अंग। ठीक है, प्रकाश संश्लेषी अंग या पौधे का रसोई घर। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। चलिए अब देखिए, जब prakash sanshleshan की प्रक्रिया होती है, ठीक है, तो पौधे वायुमंडल से लेते हैं क्या, कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन, पता होगा आपको, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। क्या लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, और ऑक्सीजन क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। अब ये चीज़ आपको याद नहीं रहेगा कि कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं या ऑक्सीजन, कंफ्यूज कर जाओगे। तो आपको ये चीज़ तो याद रहेगा ना कि पौधे में prakash sanshleshan के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, मतलब पौधा क्या लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड ही लेता है। ठीक है, तो पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन को क्या करते हैं, रिलीज करते हैं, छोड़ते हैं। ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड और इन सभी के वजह से क्या बनता है, पौधे में ग्लूकोज बनता है। क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है और साथ-साथ ऑक्सीजन भी बनता है। तो चूंकि ग्लूकोज जो बनता है पौधा उसका यूज कर लेता है, इसीलिए ग्लूकोज को हम लोग बोलते हैं उत्पाद, प्रोडक्ट।
ठीक है, तो पूछेगा prakash sanshleshan की प्रक्रिया के फलस्वरूप उत्पाद के रूप में क्या बनता है, तो याद रखना है ग्लूकोज बनता है। और उप उत्पाद के रूप में पूछता है यानी बाई प्रोडक्ट के रूप में पूछता है तो क्या याद रखोगे, ऑक्सीजन। चूँकि पौधा उसका यूज़ नहीं करता, पौधे के लिए वो यूजलेस है, इसीलिए वो क्या हो जाएगा, बाई प्रोडक्ट हो जाएगा। पौधा उसको क्या कर देता है, एक्सक्रिएट कर देता है और वही चीज़ हम लोग ग्रहण कर लेते हैं। ठीक है, चूँकि पौधा कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करता है और ऑक्सीजन छोड़ता है, इसी वजह से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के बीच संतुलन बना रहता है। तो ये जो छोड़ता और लेता है, क्यों लेता और छोड़ता है? ताकि पौधे में prakash sanshleshan हो सके, यानी prakash sanshleshan प्रक्रिया के कारण ही वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के बीच क्या होता है, संतुलन बना रहता है। तो मैंने इसमें जितनी भी बातें बताई सारा का सारा उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और सभी फ्रेंड सर्कल पर SHARE कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।